हेलो बच्चों, किड्स Kyari क्लास में फिर से एक बार आपका welcome है। किड्स Kyari की इंग्लिश क्लास, इंग्लिश ग्रामर। आज मैं बच्चों को सिखाने वाली हूँ was, is and was में डिफरेंस कैसे करते हैं। चलो बच्चों अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। मैंने एक वर्क बुक, बुक ले रखी है, उसमें आपको पिक्चर से बताऊंगी कहाँ पे was होगा और कहाँ पे is होगा। देखिए यहाँ पर दो ये पिंजरे बने हुए चूहे के, तो इसमें, इसमें एक में देखिए चूहा है और इस एक में चूहा नहीं है, यानी कि था अब नहीं है। तो सेंटेंस क्या बनता है, the rat is in the cage. Cage में चूहा है तो क्या लगा है, is. और जब नहीं है तो क्या लगा है, the rat was in the cage. मतलब पहले था अब नहीं है, तो है वाले में is लगाना है और था वाले सेंटेंस में बच्चों was लगाना है। The dog is happy, कुत्ता हंस रहा है यानी कि खुश है। तो और यहाँ पर देखो कुत्ता साइलेंट में है इस पिक्चर में, तो इसका क्या सेंटेंस बना है, the dog was happy, मतलब कुत्ता खुश था अब नहीं है। अब इसमें देखिए, इसमें क्या है, एक वैन है, वैन के अंदर कैट है और इस वैन में से कैट निकल गई है, यानी कि थी अब नहीं है। The cat is in the van, the is लग गया, ये देखिए हमारा is है। The cat was in the van, मतलब वैन में खाली है, कैट नहीं है, तो was लग गया। इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं। The fox is hungry, यहाँ पर देखिए फॉक्स खाना खा रहा है यानी कि भूखा है, और इस पिक्चर में फॉक्स ने खाना खा लिया चला गया। तो क्या है यहाँ पे लिखा, the fox is hungry, fox भूखा है। और यहाँ पे क्या है, the fox was, मतलब था, वो छोड़कर खाना छोड़कर जा रहा था यानी कि था। इसी तरह से आगे बढ़ते हैं, the hen is in the tub, tub में हैन है तो है, और इस टब में हैन नहीं है, तो यानी थी पहले, टब में थी अब नहीं है। तो सेंटेंस क्या बना है, the hen is in the tub, मतलब हैन टब में है, the hen was in the tub. तो बस बच्चों करना क्या है, अगर था वाले सेंटेंस रहेंगे तो उसमें सिर्फ is की जगह पे हमें was लगाना है। अगर was वाला था, है वाला सेंटेंस है तो is was की जगह पर is लगानी है। इस तरह से हम बच्चों डिफरेंट करेंगे was और is और was में। तो I hope अगर आपको इस ग्रामर क्लास आपको अच्छी लगी बच्चों, तो आपके समझ में कुछ भी अगर आ रहा होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। बाय बच्चों, बाय पेरेंट्स।